हेलो स्टूडेंट्स, कहते हैं कि यही जुनून यही ख्वाब मेरा है, यही जुनून यही ख्वाब मेरा है, मैं चिराग वहां जला दूं जहां अंधेरा है, मैं चिराग वहां जला दूं जहां अंधेरा है। तो इन्हीं अच्छे विचारों के साथ स्टूडेंट्स, सबसे पहले तो आप सभी को इस यूट्यूब चैनल को ढेर सारा प्यार और सपोर्ट देने के लिए तहे दिल से शुक्रिया। फाइनली देखिए वो घड़ी आ चुकी है जिसका हम सभी को बेसब्री से इंतजार था। आईटीआई के वो सभी स्टूडेंट्स जिनका एडमिशन सेशन दो हज़ार बाईस और तेईस था, उनके प्रैक्टिकल एग्जाम जो है कल यानी कि दिनांक बारह अगस्त दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट हो रहे हैं। आप सभी स्टूडेंट्स को जो है इन प्रैक्टिकल एग्जाम्स के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। प्रैक्टिकल एग्जाम में जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है, जैसे कि आप लोगों को एडमिट कार्ड साथ लेकर जाना है, एडमिट कार्ड के साथ ही जो है आपके पास में एक ओरिजिनल फोटो आईडी प्रूफ होना चाहिए, इसके अलावा एक पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए। और प्रैक्टिकल एग्जाम में जो रिटर्न वर्क है, रिटर्न वर्क मतलब आप लोगों को जो आंसर शीट मिलेगी उसमें जो आंसर लिखोगे उसके लिए आपके पास में जो भी रिक्वायर्ड इंस्ट्रूमेंट है, जैसे कि pen, pencil, scale, eraser, sharpener, वो सब चीजें भी आप लोगों को साथ लेकर जाना है। एग्जाम को लेकर किसी भी प्रकार से घबराने या टेंशन लेने की जरूरत नहीं है स्टूडेंट्स, क्योंकि आप लोगों का एग्जाम आपके ही कॉलेज में होगा। आपके जो भी स्टाफ मेंबर्स होंगे वहां पे उनकी ओर से कहीं ना कहीं आप लोगों को हेल्प मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा। बस आप लोग थोड़ा सा जो है आपकी ओर से जो भी रेस्पॉन्सिबिलिटीज है उनका पालन करना है, जैसे कि आप लोगों को टाइम पे जो है वहां एग्जाम सेंटर पे पहुंचना है। इसके अलावा प्रॉपर वे में आप लोगों को डिसिप्लिन बना के रखना है। जितने टाइम तक आप लोगों का एग्जाम चले उतने समय तक जो है आप लोगों को बिल्कुल डिसिप्लिन बना के आपके कॉलेज में ही समय वहीं पे जो है आप लोगों को स्पेंड करना है। इसके अलावा जो है आपकी जो भी प्रैक्टिकल एग्जाम की आपको जो रिटर्न कॉपी मिलेगी, रिटर्न आंसर आंसर शीट बनाने के लिए जो कॉपी मिलेगी उसमें आप लोग जो है प्रॉपर वे में लिखिए, अच्छी हैंड राइटिंग से के साथ जो है आप लोग लिखिए, वहां पे प्रॉपर वे में डायग्राम्स वगैरह बनाइए, अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ जो है आप लोग वाइवा दीजिए, ठीक है। वहां पे वाइवा के अंदर जो है थोड़ा सा हेजिटेशन या घबराहट हो सकती है, बट आप लोग जो है उसको अच्छे से फेस कीजिए, बढ़िया से जो है कॉन्फिडेंट होके फुल एनर्जी के साथ आप लोग वाइवा को फेस कीजिए। अगर क्वेश्चन का आंसर अगर आपको अच्छे से आ रहा है तो अच्छे से आंसर दीजिए। देखिए अगर आप लोग कॉन्फिडेंट रहोगे तो कहीं ना कहीं क्वेश्चंस का आंसर सही से दे पाओगे। और अगर मान लो आप थोड़ा सा भी आपके अंदर हेजिटेशन है, घबराहट है, तो कहीं ना कहीं आता हुआ क्वेश्चन भी जो है उसका भी आप लोग आंसर नहीं दे पाओगे। तो डरने वरने की कोई बात है नहीं यार स्टूडेंट्स। थोड़ा सा आप लोग जो है कॉमन सेंस के साथ वहां पे बैठिए, फुल एनर्जी के साथ बैठिए, थोड़ा सा प्रैक्टिस करके जाइए, प्रिपेयर करके जाइए, कैसे जो है सवालों को हैंडल करना है, कैसे जो है एग्जाम्स में जो भी एग्जामिनर आपसे क्वेश्चंस पूछेंगे उनका जवाब कैसे देना है, वहां पे परफॉर्मेंस कैसे करना है, वो ऑलरेडी मैंने काफी वीडियोस के माध्यम से भी जो है आप लोगों को बताने का प्रयास किया है। तो आप सभी को जो है एक बार फिर से इन सभी एग्जाम्स की ढेर सारी शुभकामनाएं। I hope कि आप सभी का जो एग्जाम है बहुत ही शानदार जाएगा। आप सभी स्टूडेंट्स जो है प्रैक्टिकल एग्जाम में अच्छे मार्क्स के साथ जो है पास होगे। तो स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में इतना ही। प्रैक्टिकल एग्जाम से रिलेटेड किसी भी प्रकार का और कोई आपके माइंड में डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, तो आप लोग जो है इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और एग्जाम्स के लिए ऑल the best.